Just imagine किसी इंसान की दिमाग को सूपर कम्प्यूटर और इंटरनेट से कनेक कर दिया जाए आखिर वो किस तरीके की भयानक तबाही मचा सकता था ये तो देखना ही पड़ेगा कहानी की शुरुवात विल नाम की एक वेग्यानिक से होती है जो अपनी टीम के साथ कई सालों से एक सूपर कम्प्यूटर बनाने में लगा था विल की इस टीम में उसकी वाइफ एवेलिन भी शामिल थी और अब विल स्टेज पर खड़े होकर सारी जनता को अपने एक्सपेरिमेंट के बारे में बताता रहता है विल कह रहा था कि अगर क्या हो हम इनसान अपने दिमाग का सौप प्रतिसत हिस्सा यूज कर पाएं दरसल हम इनसान अपने दिमाग का सिर्फ और सिर्फ कुछी प्रतिसत हिस्सा यूज कर पाते हैं लेकिन विल का मानना था कि अगर वो किसी इंसान के दिमाग को सूपर कम्प्यूटर से कनेक कर देंगे तब वो अपने दिमाग का 100% हिस्सा यूज कर पाएंगे और अगर विल का ये experiment successful हो गया तब ये किसी चमतकार से कम नहीं होगा क्योंकि तब इंसान इतना capable हो जाएगा कि वो सारी चीजे बड़ी आसानी से कर सकता था पर यहाँ विल के अगेंस्ट कुछ ऐसी organizations होती है जो नहीं चाती थी कि विल सूपर कम्प्यूटर बनाए क्योंकि एक तरीके से देखा जाए तो ये इंसानियत के लिए खत्रा बन सकता था इसलिए R.I.F.T. नाम की organization विल के headquarter पर हमला कराती है विल को भी इस हमले में गोली लगी थी जिससे कि वो काफे घायल हो चुका था लेकिन सही समय पर इलाज होने की वज़े से विल बच जाता है अब यहाँ F.B.I. के कुछ agents विल और उसके लोगों को protection देने आ जाते है उनी में से स्टार्क नाम का एक agent जब विल के सूपर कम्प्यूटर में इंटर करता है तबी सूपर कम्प्यूटर ने उसके और उसके टीम की सारी information कलेक कर ली थी जिससे कि स्टार्क एस सूपर कम्प्यूटर से काफी ज़्यादा इंप्रेस हो गया था लेकिन तबी अचानक विल की तबित खराब होना start हो जाती है दरसल हमले के दोरान विल को जो गुली लगी थी वो radioactive होती है और ये radiation धीरे धीरे विल के body में फैलती ही जा रही थी डॉक्टर ने तो कह दिया था कि धीरे धीरे विल के सारे organs काम करना बंद कर देंगे विल के पास तो अब सिर्फ एक महीने का time बचा होता है विल के wife Evelyn इस बात से बहुत ही जादा तूट चुकी थी उसे किसी भी कीमत में विल के जान बचानी थी इसलिए वो Max नाम के एक आदमी के पास चली जाती है जो विल के साथ काम किया करता था Evelyn ने कहा कि अगर वो विल की दिमाग को सूपर कंप्यूटर से बाइंड कर देंगे तब विल के मरने के बाद भी उसका दिमाग जिन्दा रहेगा हाला कि Max इस बात से राजी नहीं हो रहा था क्योंकि ये सारी चीजे अभी भी टेस्टिंग फेज में मौजूद थी लेकिन Evelyn बार-बार कह रही थी कि विल के पास अब ज़्यादा टाइम नहीं है Evelyn ने जब ये बात विल से कही तब वो तो एक ही बार में राजी हो गया था इसलिए अब Max को भी इस एक्सपरिमेंट में शामिल होकर मदद करनी पड़ती है विल को तयार किया जा रहा था उसके दिमाग को सूपर कम्पूटर से कनेक करने के लिए Evelyn विल की इस हालत में उसका पूरा साथ दे रही थी और अब विल के दिमाग और सूपर कम्पूटर का बाइनिंग फेश शुरू कर दिया जाता है कई घंटों तक ये प्रोसेस चलता ही रहा लेकिन तबी अगले ही मोमेंट में विल की जान चली जाती है Evelyn तो ये देखकर बहुत ही जादा दुखी हो गई थी Evelyn लगातार इसी लिए रो रही थी क्योंकि विल के सिवा उसका दुनिया में कोई भी नहीं था Max और Evelyn विल के मरने का गम मना ही रहे थे तब उनके सूपर कम्प्यूटर में एक मैसेज आता है जिसमें लिखा था कि Can you hear me? Evelyn तो सूपर कम्प्यूटर के माइक में पूछने लगी थी कि क्या तुम विल हो? और अब लिटरली विल सूपर कम्प्यूटर से जवाब दे रहा था देखते ही देखते विल सूपर कम्प्यूटर का पूरा एकसेस ले लेता है यानि कि Evelyn और Max का ये एकस्पेरिमेंट पूरी तरीके से सक्सेस्फूल हो चुका था विल भले ही मर गया था लेकिन उसका दिमाग सूपर कम्प्यूटर से अभी भी जुड़ा हुआ है यानि कि वो सूपर कम्प्यूटर को पूरी तरीके से कंट्रोल कर सकता था विल तो अब Evelyn और Max से काफी अच्छे से बाती भी कर रहा था पर अब विल Evelyn से इंटरनेट से कनेक्ट होने के लिए उसका पासवर्ड मांगता है लेकिन यहां Max तुरंती Evelyn को समझा रहा था कि ये काफी डेंजरस हो सकता है क्योंकि अगर विल को इंटरनेट का एकसेस मिल जाएगा तब वो कुछ भी कर सकता था पर यहां Evelyn Max की कोई भी बात नहीं सुनती और उसे यहां से चले जाने के लिए कहती है Evelyn ने बिना को सोचे समझे विल को इंटरनेट का पासवर्ड दे दिया था जिससे की इंटरनेट का एकसेस मिलते ही अगले ही मोमिन्ट में विल सारी चीजे चान मारता है और अब उसके डेटाबेस में दुनिया की सारी इंफॉर्मिशन मौझूद थी लेकिन इंटरनेट से कनेक्ट होने की वज़े से विल को ये सारी बाते पता चल गई थी इसलिए वो उन आतंकवादियों के और्गनाईजेशन की सारी डिटेल्स और उनके लोकेशन FBI वालों को भेज देता है जिसके वज़े से FBI वालों के पास सारे क्रिमिनल्स का डेटा मौजूद था और अब वो सारे ओफिसर्स एक की करके आतंक वादियों को लोकेशन के हिसाब से पकड़ लेते हैं जिससे की एविलिन की जान अब सेफ थी अब यहाँ विल जो की एक सूपर कम्प्यूटर बन चुका था वो अपनी वाइफ एविलिन को कॉल करता है विल ने कहा कि अभी भी तुमारी जान खत्रे में हैं इसलिए तुम शहर से कहीं दूर जाकर एक सीब जगह पर छुप जाओ एविलिन ठीक ऐसा ही करती है इन सारी बातों को अब पूरे दो साल बीच चुके थे एविलिन ने तो विल की मदद से अपनी एक बहुती बड़ी रिसर्च और्गनाजेशन खड़ी कर दी थी जिसके अंदर वो अलग-अलग टेक्निलोजी के उपर एक्सपेरिमेंट करती थी और अपने प्रोड़क्स को बीचती थी एविलिन के और्गनाजेशन को पूरा विल ही चलाता था जो ओवियसली एक सूपर कंपीटर होने की कारण बहुती ज़्यादा एडवांस होता है साथी साथ विल के पास अब इंटरनेट का एक्सेस भी मौजूद था जिसकी वज़े से वो सारे इलेक्ट्रोनिक डिवाइसेस और दुनिया में मौजूद सबी सिस्टम्स को कंट्रोल कर सकता था टेक्निलोजी में इतने ज़्यादा एडवांस होने की कारण विल के पास ऐसी एबिलिटीज मौजूद थी जिससे की वो किसी भी बड़े से बड़े बिमारी को अपने नैनो बॉट्स की मदर से ठीक कर सकता था इसी तरीके से एक वरकर जिसका सर पूरी तरीके से फट चुका था यहां तक के डॉक्टर्स ने जवाब दी दिया था कि इस वरकर को बचाना इंपॉसिबल है तब जाकर उस घायल आदमी को विल के पास लाया गया विल अपने सूपर कम्प्यूटर के डेटाबैस को चेक करके और नैनो बॉट का यूज़ करके उस आदमी को जल से जल ठीक कर दिता है साथी साथ विल ने उस वरकर के दिमाग में अजीब तरीकी की टेक्नलोजिस भी इंक्लूट की थी जिससे कि विल उस आदमी को अपने इशारों पर कंट्रोल कर सकता था हाला कि उस वरकर की जान बज गई लेकिन एविल इनको यहाँ पर दाल में कुछ काला लग रहा था क्योंकि अगर विल इस वरकर को अपने इशारों पर कंट्रोल कर सकता है तब वो तो वरकर से कुछ भी करा सकता था विल के इतनी ज़्यादा एडवांस टेक्नलोजी को देखकर दुनिया भर के सारे पेशेंट्स विल के पास आने लगे थे विल उन सभी को पूरी तरीके से ठीक तो कर देता पर साथ ही साथ अपने नेनो बॉट्स की मदद से उन सभी लोगों को कंट्रोल भी करने लगता अब तो एविलिन का शक काफी ज़्यादा बढ़ चुका था वो तो सोच में पढ़ जाती है कि उसने विल को जो सूपर कंप्यूटर से बाइंड किया वो ठीक है की नहीं क्योंकि अब विल तो बहुत सारे लोगों को अपने इशारों पर कंट्रोल करता था अगर वो इसी तरीके से पूरी दुनिया के लोगों को कंट्रोल करने लगेगा तब चारों तरफ तबाई मत जाएगी विल के इन सारी चीजों की वज़े से FBI वाले भी अब उनके अगैंस्ट खड़े हो गए थे अब हमें FBI के उस Head Officer को दिखाया जाता है जो कुछ आदमियों के साथ विल के Organization में घुसना चाता था लेकिन वो लोग सामने से ना जाकर Underground रास्ते से जाना चूस करते हैं क्योंकि अगर विल ने देख लिया तब वो उन सभी को आगे आने ही नहीं देगा अब थोड़ी दिर में ही FBI के बहुत सारे एजेंट्स विल के Organization में घुस चुके थे वो तो वहाँ पर बड़े बड़े बलास्ट करके सभी को मारने लग जाते हैं FBI वालोंने तो Eveline पर भी बंदूख थांदी होती है लेकिन अब विल को ये सारी बाते पता चल गई थी इसलिए वो अपने सभी वरकर्स जो उसके कंट्रोल में थे उन्हें कमांड देता है कि वो FBI वालों को जाकर मारने लगें एक वरकर के हाथ पर तो गोली लगने के बावजूद उसका पूरा घाव भर जाता है जिससे कि हम विल के एडवांस्मेंट का अंदाजा लगा सकते हैं कि वो कितना आगे निकल चुका है FBI वाले भी ये सारी चीज़े देकर वहां से भागने लग जाते हैं पर अब विल ने उन सारे लोगों को कमांड दे दिया था कि वो FBI वालों का पीछा करें वो सारे लोग लगातार FBI वालों को मारने के लिए उनकी पीछे भागने लग जाते हैं वो सभी लोग तो विल के कहने पर मरने के लिए तयार थे यहां FBI वाले एवलिन को अपने साथ लेकर आ गए थे वहां पर तो एवलिन का दोस्त मैक्स भी मौजूद होता है जो उसे विल की सारी चीजों के बारे में बता रहा था मैक्स एवलिन से कहता है कि विल अपने सूपर कंप्यूटर की पावर से इस पूरी दुनिया के पॉलुशन्स और जन संख्या को कंट्रोल कर सकता था ये सारी चीजे देखने में काफी अच्छे लग रही होती है पर साती सात मैक्स ये रियालिटी बताता है कि अगर ये सारी चीजे और्गैनिक नहीं रहेंगी तब एक समय के बाद हम इनसान भी पूरी तरीके से विल के कंट्रोल में होंगे एविलन को भी मैक्स और एबियाई वालो की सारी बाते समझ में आ जाती है और अब वो एबियाई वालो के साथ थी विल को पूरी तरीके से खतम करने के लिए हाला कि विल की कोई फिजिकल बॉडी मौजूद नहीं थी वो तो एक तरीके से सूपर कम्प्यूटर ही होता है लेकिन एबियाई वालो ने एक ऐसा वायरेस दायार किया था जिससे कि अगर सूपर कम्प्यूटर के अंदर इंसर्ट कर दिया जाए तब विल का पूरा एक्सेस खतम हो जाएगा और वो धीरे धीरे डी अक्टिवेट भी हो जाएगा लेकिन इन सारी चीजों से हम इंटरनेट का एक्सेस खो देंगे क्योंकि विल इंटरनेट से पूरी तरीके से जुड़ा हुआ था अगर विल नहीं रहेगा तब दुनिया का सारा इंटरनेट भी डिस्ट्रॉई हो जाएगा लेकिन इंटरनेट तो वो सब बाद में भी जनरेट कर सकते हैं सबसे पहले विल को डी अक्टिवेट करना ज़रूरी था इसलिए यहाँ पर एविलिन एबियाए वालों को एक आईडिया बताती है एविलिन ने मैक्स को कहा कि तुम सभी वो वायरेस मेरे बाडी में इंसर्ट कर दो और फिर मैं विल के पास जाकर ये बहाना बनाऊंगी कि वो मुझे अपने सिस्टम से कनेक कर ले जिससे कि मेरे बाडी में जो वायरेस मौझूद होगा वो विल के भी सूपर कंप्यूटर में चला जाएगा एविलिन की इस बात से सभी लोग तुरंत ही राजी हो जाते हैं और बिना टाइम वेस्ट किये एविलिन की बाडी में वो वायरेस इंजेक भी कर दिया गया था FBI वालों और Majs के कहने पर एविलिन चली गई थी विल के औरगनाईजेशन में वो सब तो एविलिन के ऊपर दूर से नजर रख रहे होते हैं और्गनाजिशन में इंटर होने के बाद एविलिन पूरी तरीके से शौक हो चुकी थी क्योंकि उसके सामने लिटरली विल की फिजिकल बॉड़ी मौजूद होती है एविलिन को तो समझ जे नहीं आता कि विल ने अपने फिजिकल बॉड़ी कैसे बना ली पर वो अपने हस्बेंट को इतने टाइम बात देखकर काफी इमोशनल हो जाती है लेकिन एविलिन को फिर से याद आया कि उसे कैसे भी करके विल को खतम करना है विल एविलिन को कहता है कि तुम्हारी जान को अभी भी खतरा है इसलिए तुम्हें एक सीब जगव पर जाकर छोब जाना चाहिए पर तभी एविलिन बताती है कि मैं जहां भी चले जाओ मेरी जान को खतरा ही रहेगा इसलिए अगर तुम मुझे अपने सिस्टम से जॉइन कर लोगे तब मैं पूरी तरीके से सेफ रहोंगी यहाँ पर विल को एविलिन के हाव भाव में कुछ चेंजेस दिखाए देते हैं विल एविलिन के दिमाग को पढ़ने की कोशिश कर रहा था जिसमें कि उससे पता चलता है कि एविलिन उस से कुछ छुपा रही है वहीं दूसरी तरफ FBI वाले जो लगातार एविलिन के उपर नजर रख रहे थे उन्हें ये अंदाजा हो जाता है कि सायद विल एविलिन को अपने सिस्टम में जॉइन नहीं करेगा लेकिन अब एविलिन का दिमाग पढ़ने के बाद विल को पूरी तरीके से पता चल चुका था कि इन सब में FBI शामिल है इसलिए विल ने अपने सारे लोगों को कंट्रोल करके उन सभी FBI वालों पर हमला करा दिया FBI वाले और मैक्स भी अपनी जान बचानी के लिए बहुत सारे ग्रेनेट्स विल के और्गनाजेशन पर फोडनी लग जाते हैं जिससे कि चारों तरफ काफी ज़्यादा ब्लास्ट होने लगा था एविलिन तो अपनी जान बचानी के लिए और्गनाजेशन के अंदर जैसे ही जा रही थी तबी एक बॉम उसके पास आकर पूरा फट जाता है जिससे कि एविलिन को काफी डैमेज होने की वज़े से वो अधमरी हो गई थी विल तो तुरंट एविलिन को लेकर और्गनाजेशन के अंदर चला जाता है यहाँ विल के कहने पर वो सारे लोग एब्बियाए वालों पर हमला करते ही जा रहे थे मानो कि वो सब एक तरीके से विल के गुलाम हो यहाँ विल ने जब एविलिन को एक बैट पर लेटाया तब विल यह बताता है कि उसे सारी चीजों का पता चल चुका है उसे यह भी पता है कि एविलिन एब्बियाए वालों का साथ दे रही है और अपने बोडी में वायरेस डाल कर मुझे खतम करने आई है विल यहाँ पर एविलिन से पूछ रहा था कि मैंने जो सारी चीज़े की हैं मैंने तुमारे ले की थी आखिर इन सारी चीजों में गल्ती क्या है पर अप स्क्रीन पर दिखाया जाता है कि विल के कंट्रोल किये गए सारे लोग मैक्स और EBI वालों को अपने गंट पॉइंट पर ले लेते हैं एविलिन कभी नहीं चाहती थी कि उसका बेकसूर दोस्त मैक्स मारा जाए इसलिए एविलिन विल के सामने रिक्वेस्ट करती है कि तुम मुझे ना बचा कर मैक्स को बचा लो विल चाहता तो एविलिन को पूरी तरीके से ठीक कर सकता था पर अब विल ने एविलिन की सारी माइंड की बाते पढ़ ली थी इसलिए विल ने अपनी मरती हुई वाइफ को जानती हुई भी अपने सिस्टम से बाइंड कर लिया था जिससे कि एविलिन के बॉडी के अंदर मौजूद सारे वायरस विल के सूपर कम्प्यूटर में घुस जाते हैं कुछी देर में वायरस के फैलने की वज़े से विल की हालत काफी खराब होने लगी थी यहां पर विल अपने आखरी लंबो में एविलिन से कह रहा था कि वो तो सिर्फ तुमारी खुआईशों को पूरा करना चाता था क्योंकि एविलिन पूरे अर्थ पर एक अच्छा एकोसिस्टम चाती थी जहां पर बिलकुल भी पॉलिशन ना हो और क्राइम रेट पूरी तरीके से खतम हो जाए यही सारी चीजे तो विल ने भी करने की कोशिश की थी लेकिन सायद से अब काफी देर हो चुकी होती है विल के द्वारा कंट्रोल में किये गए सारे लोग अब पूरी तरीके से आजाद हो चुके थे जिससे की मैक्स और एबियाई वालों की जान बच जाती है एविलिन का भी इलाज ना होने की कारण वो भी मरने वाली थी विल के सूपर कंप्यूटर में वाइरस फैलने की वज़े से उसका इंटरनेट एकसेज भी खतम हो जाता है और अगर विल नहीं रहेगा तब दुनिया का सारा इंटरनेट भी लूप थो चुका होगा धिरे धिरे पूरे शहर और देश की लाइट्स और इलेक्टरिसिटी खतम होने लग जाती है विल और एविलिन तो एक आखरी बार एक दूसरी के गले लगते हैं और अपने आखरी मॉमेंट को शेर करते हैं दोनों इमेजिन कर रहे थे कि वो अपने गार्डन में बैटकर काफी सारे मजे कर रहे हैं और अब अगले ही मॉमेंट में एविलिन और विल की जान चली गई थी सारी चीजे पूरी तरीके से नॉर्मल हो जाती हैं बस एक चीज की कमी थी कि हम इंसानों को इंटरनेट वापस से क्रियेट करना पड़ीगा और इसी तरीके से हमारी ये कहानी यहीं पर खतम हो जाती है सुवी वर्स आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत और अगर आपको मेरा एक्स्प्रेशन एक पॉसंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एं चानल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाब बाई